जय श्री राम मित्रों, मैं Seema Rohilla, मेरे चैनल माँ की रसोई पर आपका स्वागत है। आज हम लाए हैं रिफ्रेशिंग aampanna. तो देखते हैं कैसे बनता है। यहाँ पर हमने कुछ कच्चे आम लिए हुए हैं। इन आमों से हम बनाएंगे aampanna। इसमें आप थोड़े से खट्टे मीठे आम या पके हुए कच्चे आमों का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लिए हुए हैं एक किलो आम, जिन्हें हमने उबाल के रखा है। कुकर में हमने अच्छे से धो के इसको आधा ग्लास पानी डाल के दो से तीन विसल में उबाल के रखा है। और अब ये हमारी आमी ठंडी हो गई हैं अच्छे तरीके से उबलने के बाद। यहाँ पर हम ये डंडी का पोर्शन जो है निकाल देंगे और नाइफ़ की हेल्प से हम ये सारा छिलका अच्छे तरीके से उतार लेंगे। दोस्तों ध्यान रखिए, छिलका अच्छे से उतारना है। अगर हल्का फुल्का भी छिलका रहेगा तो पन्ने में टेस्ट जो है चेंज हो जाएगा, वो इतना अच्छा टेस्ट नहीं आने वाला। तो दोस्तों इन आमियों में कुछ आमी खट्टी मीठी भी हो सकती है, पकी हुई भी हो सकती हैं, तो उससे कोई ऐसी बात नहीं है, आप उनका यूज़ कर सकते हैं क्योंकि उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ पर हमारी चीनी का जो रेशो है दोस्तों वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है मीठी आमी लेने से, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से गुठली पे सारा पल्प हटा लेंगे हम। अगर गुठली हमारी पूरी तरीके से नहीं पकी हुई, अंदर की बिजली टाइप जो होती है कच्चा वाला पोर्शन, अगर वो आता है तो दोस्तों आप ध्यान से हटाइएगा, इसका सारा का सारा गुद्दा ध्यान से निकालना है। और आप चाहें तो इस तरीके से साबुत साबुत भी ऊपर से हटा सकते हैं। जो छिलके के ऊपर पल्प रह जाएगा वो हम बाद में और हल्के हाथ से हटा लेंगे और गुठली पे से सारा ये गुद्दा हटा लेंगे। तो दोस्तों ये जो aampanna होता है ये गर्मियों में जब अच्छी गर्मी हो गई है दोस्तों, अब लुओं के समय में अगर दोपहर के समय में हम इसको पीते हैं, इसका सेवन करते हैं तो बहुत लाभदायक होता है। अब ये छिलके पे जो पल्प रह गया है दोस्तों, हम इसे बहुत हल्के हाथ से उतारेंगे ताकि इसका टेस्ट जो कड़वे वाला है वो ना आ पाए और हमारा सारा पल्प हमें मिल जाए। तो देखिए दोस्तों मेरी भी कुछ मीठी खट्टी आमी और पल्प सारा रेडी है। यहाँ पर हम सौ ग्राम चीनी का यूज़ कर रहे हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर हम ले रहे हैं पुदीने के पत्ते, ये फ्रेश पत्ते हैं, हमने करीब पंद्रह से बीस पत्तों का यूज़ किया है इसमें। अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं आधा चम्मच काला नमक। यहाँ पर लेंगे हम सेंधा नमक, ये बहुत अच्छा रहता है। अब हम यहाँ पर लेंगे दोस्तों काली मिर्च, एक छोटी चम्मच काली मिर्च है। और अब हम यहाँ पर लेंगे दोस्तों जीरा, जिसे हमें भून कर और इसका पाउडर फॉर्म बना के रखा हुआ है। ये हम डालेंगे एक चम्मच, एक यानी कि बड़ी एक वाली चम्मच। तो अब हम इस सारे पल्प को पीस लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। ऐसे ही गाढ़ा गाढ़ा पल्प हमें ग्राइंड करके तैयार कर लेना है। तो दोस्तों अब हम एक ग्लास में डाल देंगे थोड़ी सी आइस और जो हमने पल्प को ग्राइंड करके रखा है अब हम इसमें थोड़ा सा वो डालेंगे। करीब चार से पाँच चम्मच के आसपास ये हमारा पल्प जो है इसके अंदर हम डाल रहे हैं और इसके अंदर फिर हम बाद में पानी ऐड कर लेंगे और हमारा aampanna तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों आपको करना है। ये पल्प हम इसी तरीके से रखेंगे गाढ़ा गाढ़ा और जब हमें ज़रूरत होगी तब हम इस पल्प को इस तरीके से यूज़ करेंगे। तो देखिए बढ़िया सा aampanna बन के तैयार हो गया ना। अब हम इस पर पुदीना डाल देते हैं, इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा।
आप अगर पुदीना पसंद नहीं करते तो दोस्तों आप पुदीना स्किप भी कर सकते हैं। तो हमारा ये रेडी हो चुका है aam panna. और ये गाढ़ा पल्प जो है हम इसे इसी तरीके से फ्रिज में रख देंगे। एक तो हमारे स्पेस की जो प्रॉब्लम होती है वो ख़त्म हो जाएगी, दूसरा जब कभी मेहमान आए, बच्चों का मन करे, बड़ों का मन करे तो निकालें, बनाएं और पिएं, गर्मी से राहत पाएँ ठंडा ठंडा aam panna. तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी दोस्तों? अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।